Hello guys, welcome back. चलिए तो इस ड्रामे के आगे की पार्ट के एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। रात के समय में देखते हैं माई को, जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ अपनी गेम की प्रैक्टिस करके वापस आ रहा होता है। वो लोग बाहर खड़े होकर बातें कर रहे होते हैं, तभी वहाँ से नैक गुजर जाता है। वो उनसे कुछ नहीं कहता। ये देख के कौन कहने लगता है कि नैक को इतनी जल्दी कहाँ है जाने की, तो उसके बाकी फ्रेंड्स कहते हैं वो अपने घर जा रहा है और कहाँ जाएगा। यहाँ पे फिर वो लोग भी एक दूसरे को बाय बोल के चले जाते हैं। हमें दिखाया जाता है नैक को, वो कॉल करता है रियो के पास और वो उसे अपने घर बुला रहा होता है ताकि वो उसकी हेल्प कर सके उसके होमवर्क में। तो रियो यहाँ पर उसे कहता है कि मैं कब तक तुम्हारी हेल्प करूँगा, तुम्हें खुद सीखना चाहिए नैक वो सब कुछ। लेकिन यहाँ पे नैक उसे कहता है प्लीज़ तुम आ जाओ ना और मेरी हेल्प कर दो। तो रियो उसे कहता है ठीक है, तो कुछ समय बाद मैं तुमसे मिलता हूँ। उसके बाद रेस्टोरेंट में देखते हैं जहाँ पर पटीस अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी में होता है। तो थोड़ी देर में वहाँ पे थना आ जाता है। यहाँ पर थना के पास जाता है पटीस और उससे कहता है तुम्हें आने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना? थना कहता है नहीं, मैं कैब लेकर आ गया था। पटीस उससे कहता है क्या तुमने कुछ खाया है? थना कहता है हाँ, मैंने आफ्टरनून में कुछ खा लिया था। यहाँ पे फिर उससे कहने लगता है पटीस चलो आओ और मेरे साथ बैठ जाओ। यहाँ पर थना जाके बैठ जाता है पटीस के साइड में और वो बर्थडे गर्ल को उसका बर्थडे विश करने लगता है। पटीस का फ्रेंड नैप यहाँ पे खुश नज़र नहीं आता थना को देखकर। उसके बाद वो लोग पार्टी स्टार्ट करते हैं और ड्रिंक वगैरह करते हैं। यहाँ पर पटीस काफ़ी ड्रिंक कर लेता है जिस वजह से उसे नींद आने लगती है। तो वो यहाँ पर थना के शोल्डर पे अपना सर रख के रेस्ट करने लगता है। पटीस के बाकी फ्रेंड ये देखकर कहने लगते हैं कि I think ये बहुत ज़्यादा टायर्ड फील कर रहा है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वर्क करता है। यहाँ पर जो नैप होता है उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि थना इतनी केयर कर रहा है पटीस की और वो उसके साथ है। तो यहाँ पे वो जेलस फील करते हुए कहने लगता है हाँ तुमने सही कहा, वैसे भी पटीस ने अपनी बहुत कम एज में बहुत कुछ प्राप्त कर लिया है, मतलब वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल पर्सन है, उसके पास सब कुछ है आज के टाइम में, तो उसका टायर्ड होना तो बनता ही है। और वैसे भी बहुत लकी है थना कि वो उसका बॉयफ्रेंड है। तो यहाँ पे वो लोग नैप से कहने लगते हैं कि तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो कि उसका बॉयफ्रेंड लकी है। तो यहाँ पे नैप कहता है तुम खुद देख सकते हो इतना सब कुछ है पटीस के पास कि उसके बॉयफ्रेंड को तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाकी फ्रेंड कहने लगते हैं थना से, थना तुम क्या सोचते हो, कैसा चल रहा है वैसे तुम्हारा वर्क, क्या तुमने सोचा है कि तुम हेल्प करोगे काम करने में पटीस की? तो एकदम से बीच में नैप कहने लगता है अरे नहीं, ये तुम क्या बोल रहे हो, पटीस का बॉयफ्रेंड होते हुए उसे वर्क करने की क्या ज़रूरत है, उसकी जगह अगर कोई और भी होता तो वो भी वर्क नहीं करता, शायद मैं उसकी जगह होता तो मैं भी बिल्कुल वर्क नहीं करता, घर पे रहता और अपनी लाइफ आराम से बिताता, क्या ज़रूरत है काम करने की जब पटीस जैसा बॉयफ्रेंड आपके साथ है। तो यहाँ पे जो डरीन होती है वो उनसे कहने लगती है कि ये उन दोनों का आपस का मामला है, तुम लोगों को कुछ नहीं कहना चाहिए। तो यहाँ पे उसके फ्रेंड डरीन से ही कहने लगते हैं, अरे हम तो सिर्फ मजाक कर रहे हैं थना के साथ, उसे जब कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो तुम इतनी कंप्लेंट्स क्यों कर रही हो। यहाँ पर हम देखते हैं कि उनकी बातें बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने लगती है। एक तरीके से वो लोग थना को टॉन्ट मार रहे होते हैं कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड इतना सक्सेसफुल डॉक्टर है तो तुम्हें तो बिल्कुल भी फाइनेंशियली टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर थना को थोड़ा बुरा लगता है तो थना उनसे कहने लगता है कि तुम लोग ऐसे क्यों बोल रहे हो, ये सब कुछ कहना ठीक नहीं है। उसके फ्रेंड कहते हैं कि हमने कहा ही क्या है, हम कुछ गलत नहीं बोल रहे हैं, हम तो तुम्हें सच्चाई बता रहे हैं। यहाँ पर थना को काफ़ी बुरा लगने लगता है। थना उस पर थोड़ा गुस्सा करता है नैप पर, तो नैप उस पर ही चिल्लाने लगता है और कहता है तुम बताओ आज तक तुमने क्या अचीव किया है, क्या है तुम्हारे पास, तुम उसके साथ उसके फ्लैट में रहते हो, उसके पास कार है, सब कुछ है, सेटल है, एक तरीके से उसकी वजह से ही तुम इतनी अच्छी लाइफ अब बिता पा रहे हो, तुम्हारे पास तो कुछ भी नहीं है, क्या अचीव किया है तुमने हमें बताओ। तो यहाँ पे उनकी ये बातें सुन के थना एकदम से चुप हो जाता है, उसे बहुत बुरा लगता है। यहाँ पर डरिन अपने बाकी फ्रेंड्स को चुप रहने के लिए कहती है। यहाँ पे थोड़ा जो पार्टी का माहौल होता है वो ख़राब होने लगता है। यहाँ पर थना पटीस को उठा के वहाँ से जाने लगता है तो डरिन उसकी हेल्प करती है और कार के पास तक उसे लेके आती है। थना कार के अंदर बिठा देता है पटीस को। थना का फेस काफ़ी सैड होता है तो उसे डरीन कहने लगती है कि नैप ने बहुत ड्रिंक कर लिया है, तुम उसकी बातों को माइंड मत करना, वो तो बकवास बातें करता रहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा वो लोग कह रहे हैं। यहाँ पर कहता है थना कि मुझे समझ नहीं आता कि नैप मुझे इतना हेट क्यों करता है, मैंने तो कुछ भी आज तक उसके साथ गलत नहीं किया है। डरीन उसे कहती है तुम जानते हो इसका रीज़न क्या है, वो पसंद नहीं करता है कि तुम पटीस के साथ हो और तुम उसके बॉयफ्रेंड हो। थना यहाँ पर कहता है ये तो सही नहीं है ना, हम लोग अब कपल बन चुके हैं और एक साथ भी रहते हैं, अगर नैप को इस चीज़ से दिक्कत है तो उसे डील करना चाहिए, इस तरीके की बकवास बातें नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर उसे कहती है डैरिन कि अपना दिमाग ख़राब मत करो, सब कुछ भूल जाओ और ऐसा करो अब तुम घर चले जाओ, अगर तुमने भी ड्रंक कर रखा है तो मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ। थना कहता है कि नहीं मैंने ज़्यादा ड्रंक नहीं किया है तो मैं ड्राइव कर सकता हूँ। थना डैरिन से कहता है कि तुम जाके अपनी पार्टी एंजॉय करो। यहाँ पर फिर हम देखते हैं वो बाय बोल के चला जाता है। रियो को देखते हैं जो कि कॉर्नर वाले फूड स्टॉल के साइड में बैठा रहता है। वो देखता है कि माई वहाँ से जा रहा है तो इसलिए वो अपना फेस कवर करने लगता है, लेकिन माई उसे देख लेता है और उसे देखकर स्माइल करता है और फिर उसके सामने आके बैठ जाता है और उसे कहता है क्या तुम मुझसे छुपने की कोशिश कर रहे हो? तो रियो कहता है नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बस वहाँ पर कुछ था जिसे मैं देख रहा था। माई कहता है तो क्या मिला तुम्हें वहाँ पर, मुझे बताओ। रियो उसे कुछ नहीं कहता। माई उसे कहता है क्या खा रहे हो तुम, नाइट के समय में स्वीट डिश खा रहे हो, इससे तुम्हारा फैट बढ़ जाएगा। तो रियो कहने लगता है कोई बात नहीं, अगर मेरा फैट बढ़ जाएगा कुछ लोग फिर भी होंगे जो मुझे लाइक करेंगे। यहाँ पर उसकी ये बात सुनने के बाद माई भी उसी डिश को ऑर्डर करने लगता है। तो रियो उससे कहता है कि तुमने सेम ये डिश क्यों ऑर्डर करा दी।
माई कहता है, जब तुम ये खा सकते हो और उसके बाद तुम्हें कुछ लोग लाइक कर सकते हैं तो क्या पता मुझे भी कुछ लोग लाइक करने लगे। हम देखते हैं वहाँ पर उसके सामने वो डिश सर्व कर देते हैं स्टॉल वाले अंकल। यहाँ पर जो रियो होता है वो तो पानी पी रहा होता है और काफ़ी ध्यान से देखता है माई को। माई जैसे ही उस फूड को टेस्ट करता है तो वो रियो से पानी मांगने लगता है। रियो पहले तो उसे पानी का ग्लास देने से मना करता है, लेकिन फिर माई कहता है, प्लीज़ दे दो ना, मेरे पास पानी नहीं है। तो यहाँ पे रियो फिर उसे अपना पानी का ग्लास दे देता है। माई यहाँ पर पानी पी लेता है। रियो यहाँ पर अपने फूड के बाउल को भी माई के सामने कर देता है और कहता है, तुम इसे भी टेस्ट कर लो, क्या पता फिर तुम्हें और भी ज़्यादा लोग लाइक करने लगे। यहाँ पर उसे ऐसा करने से मना करता है माई और उसका बाउल उसके सामने ही कर देता है। वो दोनों एक दूसरे को देख के यहाँ पे फिर हंसने लगते हैं। हमें दिखाया जाता है थना और पटीस को। वो लोग अपने फ्लैट के नीचे आ जाते हैं। थना देखता है कि पटीस अभी भी सोया हुआ है तो वो उसे उठाने लगता है और कहता है कि हम लोग घर पहुंच गए हैं, चलो मैं तुम्हें रूम में लेके चलता हूँ, तुम वहाँ पर सो जाना। तो यहाँ पे फिर आंखें खुल जाती है पटीस की और वो उसे कहता है कि नहीं मैं खुद चला जाऊँगा, अब मेरी नींद खुल गई है। पटीस उसे कहता है कि मैं ज़्यादा ड्रंक नहीं करता ना, इसलिए मुझे ज़्यादा हैंगओवर हो गया था। थना यहाँ पर काफ़ी ध्यान से पटीस को देखता रहता है और वो उसके क्लोज आकर कहता है, क्या हम लोग यहाँ पे कुछ कर सकते हैं, प्यार वगैरह? पटीस उसकी बात सुन के कहता है कि आज से पहले तुमने कभी कुछ ऐसा नहीं बोला है, क्या हो गया है? थना कहता है कुछ नहीं, बस ऐसे ही मेरा मन है। यहाँ पर उसे काफ़ी ध्यान से देखता रहता है पटीस। हम देखते हैं तभी पटीस यहाँ पे अपनी तरफ खींच लेता है थना को और उसे किस करने लगता है। तो यहाँ पे कार में ही उनके कुछ रोमांटिक मोमेंट्स बन जाते हैं। आगे दिखाया जाता है माई और साथ में रियो वापस आ रहे होते हैं वहाँ से। वो लोग उस डिश को लेकर डिस्कस कर रहे होते हैं कि क्या सच में वो स्वीट डिश थी। यहाँ पे वो लोग हंसने लगते हैं उस चीज़ के बारे में डिस्कस करते हुए। माई उसे कहता है कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं रियो कि उसका टेस्ट इतना ख़राब था। तो रियो कहता है मैं तुम्हें कैसे बताता, तुम अचानक से मेरे सामने आ गए और तुरंत ही तुमने उस डिश को ऑर्डर कर दिया, इसलिए फिर मैं बीच में कुछ नहीं बोल पाया। माई कहता है कि तुमने ही कहा था अगर मैं उस डिश को टेस्ट करूँगा तो कुछ लोग फिर मुझे लाइक करने लगेंगे, इसलिए मैंने उस डिश को ऑर्डर किया था। रियो कहता है अगर ऐसा है तो फिर से जाओ और खा लो उस डिश को। और यहाँ पर उसे कहने लगता है माई नो वे, अब मैं उस प्लेस पे फिर से वापस नहीं जाने वाला। अब वो यहाँ पे पूछने लगता है रियो से, अच्छा तुम बताओ, तुम काफ़ी श्योर होके बोल रहे थे कि अगर तुम उस डिश को टेस्ट करोगे तो तुम्हें लोग लाइक करने लगेंगे, क्या तुम इस चीज़ को लेके श्योर हो? तो यहाँ पे हंसते हुए उससे कहने लगता है रियो, अरे नहीं मैं तो सिर्फ ऐसे ही मजाक कर रहा था, मुझ जैसे पर्सन को कौन लाइक कर सकता है। ऐसा बोल के वो थोड़ा आगे निकल जाता है। तभी उसका ध्यान जाता है कि नीचे एक कार्ड पड़ा हुआ है। रियो उस कार्ड को उठा लेता है और देखता है कि वो क्राउन कैफ़े का कार्ड है। यहाँ पर उसे तुरंत ही क्राउन कैफ़े नज़र आने लगता है, साथ में उसके अंदर बैठी हुई वो लेडी भी जो स्माइल कर रही होती है उसकी तरफ। रियो काफ़ी हैरानी से उस प्लेस को देख रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर माई उसे आवाज़ देता है कि रियो तुम कहाँ पर देख रहे हो, क्या हुआ? तो रियो एकदम से माई की तरफ देखता है।
रियो उसे कहता है कुछ नहीं। रियो फिर से दूसरी तरफ टर्न करता है तो वहाँ पे वो प्लेस उसे काफ़ी अजीब लगता है। तो रियो वहाँ से जाने लगता है। माई भी काफ़ी ध्यान से उस प्लेस की तरफ देखने लगता है, उसे भी वो प्लेस थोड़ा अजीब लगता है। उसके बाद माई रियो के साथ ही आने लगता है। तो रियो उससे कहता है कि तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे हो, तुम अपने घर जाओ। तो माई कहता है मैं तो अपने ही घर जा रहा हूँ। रियो उसे कहता है कि तुम्हारा घर इस डायरेक्शन में नहीं है, ये बात मैं जानता हूँ, तो तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे हो इस तरीके से। माई उसे कहने लगता है एक्चुअली मैं तुम्हें तुम्हारे घर पे ड्रॉप करने के लिए जा रहा हूँ। रियो कहता है बट क्यों, मैं खुद जा सकता हूँ अपने घर। तो यहाँ पर माई कहने लगता है अरे मुझे तो चिंता हो रही है, क्या पता रास्ते में तुम्हें कोई भूत मिल जाए तो वो बेचारा भूत तुम्हें देख के डर जाएगा और उसे फीवर ही हो जाएगा। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है रियो कि भूत को फीवर होगा मुझे देख के या फिर मुझे फीवर हो जाएगा। तो यहाँ पे माई हंसने लगता है और कहता है क्या सच में तुम्हें भूतों से डर लगता है रियो? रियो उसकी इस बात का कोई जवाब नहीं देता।